नमस्कार दोस्तों, आज हम लिंग के बारे में सीखेंगे। लिंग इंग्लिश में कहते हैं जेंडर। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताती हूँ। सबसे पहले आप सेंटेंसेस को देखिए। बालक पढ़ता है, चाचा जी पत्र लिख रहे हैं, बैल घास खा रहा है, बालिका पढ़ती है, बंदरिया पेड़ पर बैठी है, गाय दूध दे रही है। तो देखिए इन सेंटेंसेस में आपको पता लग जाएगा कि बालक पढ़ता है या चाचा जी पत्र लिख रहे हैं, सब पुल्लिंग है, पुरुष जाति की बात हो रही है। और जब हम कहते हैं बालिका पढ़ रही है, गाय दूध दे रही है, तो ये स्त्रीलिंग की बात है। तो हम सामान्य रूप से लिंग की परिभाषा किस तरह करते हैं? शब्द के जिस रूप से पुरुष या स्त्री जाति का बोध हो उसे हम लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग यानी मैस्कुलिन जेंडर, स्त्रीलिंग यानी कि फेमिनिन जेंडर। अब पुल्लिंग क्या होता है? शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति, वस्तु आदि के पुरुष जाति का होने का बोध हो उसे हम पुल्लिंग कहते हैं। जैसे बंदर, चूहा, गधा, मास्टर, लड़का, पिता। और स्त्रीलिंग जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे बंदरिया, चूहिया, मोरनी, लड़की, दादी, ये स्त्रीलिंग होते हैं। अब आप लिंग की पहचान कैसे करेंगे? सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि संज्ञा शब्द दो प्रकार के होते हैं, प्राणीवाचक और अप्राणीवाचक। मतलब प्राणीवाचक मतलब जीवित इंसान, जानवर कोई हो सकते हैं, और प्राणीवाचक जैसे लोटा, सीढ़ी, ये आपके अप्राणीवाचक शब्द होते हैं। तो हम कैसे पहचानते हैं ये देखेंगे। हिंदी में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो नित्य पुल्लिंग बने रहते हैं, मतलब हमेशा पुल्लिंग ही होते हैं, स्त्रीलिंग नहीं बनते हैं। जैसे बाज, चीता, मच्छर, उल्लू, खटमल, ये सब आप पुल्लिंग के रूप में ही प्रयोग करते हैं। अगर हमें इन्हें स्त्रीलिंग के रूप में करना होता है प्रयोग तो कैसे कहते हैं? मादा चीता, मादा मच्छर, मादा खटमल, मादा गरुण, कोई भी शब्द हो उसमें मादा शब्द लगा देते हैं। और कुछ शब्द होते हैं वो हमेशा स्त्रीलिंग ही रहते हैं, जैसे मछली, कोयल, चील, छिपकली, ये बहुत से शब्द होते हैं जो स्त्रीलिंग ही रहते हैं। तो अगर हमें इन्हें, जैसे मान लीजिए मैंने कहा तोता आम खाता है, चीता तेज भागता है, तो ये पुल्लिंग होगा। और स्त्रीलिंग हम जब प्रयोग में लाएंगे, मछली जल की रानी है, कोयल मीठा गाती है, मक्खी गंदगी फैलाती है, तो ये हमेशा स्त्रीलिंग वाले शब्द होते हैं। इन्हें जब हम पुल्लिंग बनाना चाहते हैं तब हम इनके साथ नर जोड़ देते हैं। जैसे नर मक्खी, नर मछली, नर कोयल, इस तरह के शब्दों का हम प्रयोग करते हैं। ऐसे शब्द तो हम पहचान लेते हैं कि कौन से पुल्लिंग है, कौन से स्त्रीलिंग, लेकिन वास्तविक समस्या जब आती है जो प्राणीवाचक नहीं है, ना तो नर है ना ही मादा, जैसे आकाश, मेज, कुर्सी, चित्र, छाता आदि। ये इन शब्दों को हम अपने गुरु, अपने माता पिता या परंपरा के अनुसार निर्णय कर लेते हैं कि इसका लिंग कौन सा है। अब हम पुल्लिंग शब्दों की पहचान के लिए आपको बताते हैं कि आ, आव, पा, पन, न, क, ख आदि शब्दों के अंत होने वाले जो शब्द होते हैं, जो अंत में आते हैं शब्द के, उन्हें हम पुल्लिंग कहते हैं। जैसे आ वाले देखिए शब्द, लोटा, गोटा, छाता, चिमटा, पहिया, पैसा। और आ वाले शब्द कौन से हैं? चढ़ाव, बहाव, उतराव। पा वाले शब्द देखिए, बुढ़ापा, पन वाले बचपन, लड़कपन। न वाले शब्द देखिए, यौवन, लेन देन, हवन। क वाले शब्द देखिए, पाठक, गायक। ये सभी पुल्लिंग होते हैं। पर्वतों, ग्रहों, रत्नों, पेड़ों, अनाज के नाम, समुद्रों के नाम हमेशा पुल्लिंग होते हैं। जैसे पर्वत अब देखिए, हिमालय, सतपुड़ा, विंध्याचल। अब वार देखिए, दिन जो होते हैं, वार होते हैं, वो भी हमेशा पुल्लिंग होते हैं। सोमवार, मंगलवार, वीरवार। ग्रह, ग्रहों के नाम देखिए, वो भी हमेशा पुल्लिंग होते हैं। सूर्य, चंद्र, मंगल। रत्नों के नाम हीरा, मोती, मूंगा, ये सभी पुल्लिंग होते हैं। पेड़ों के नाम नीम, अशोक, बरगद, पीपल, ये सभी पुल्लिंग होते हैं। हालांकि एक इसमें अपवाद है, इमली स्त्रीलिंग होती है। अनाज, गेहूं, चना, ये सब पुल्लिंग होते हैं। द्रव पदार्थ, सोना, तांबा, पानी, ये सब भी पुल्लिंग होते हैं। समुद्रों के नाम देखिए, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, ये सभी पुल्लिंग हैं। देशों के नाम देखिए, भारत, चीन, जापान, सभी पुल्लिंग हैं। महीनों के नाम देखें, मार्च, अप्रैल, सावन, भादो, सभी पुल्लिंग हैं। अब आप स्त्रीलिंग के बारे में जान लीजिए। अधिकांशतः जिन शब्दों के अंत में आ आ रहा होता है, बड़ा आ, आकारांत शब्द कहते हैं जिन्हें, वो स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे दया, कृपा, परीक्षा, माया आदि। सभी भाषाओं के नाम स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, संस्कृत। बड़ी ई जिन शब्दों के अंत में आती है वे भी प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं। रोटी, नदी, रोशनी, नौकरी, चोटी आदि। शरीर के कुछ अंग स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे ठोड़ी, पलक, आँख, नाक, जीभ आदि। बोलियों के नाम भी स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे पहाड़ी, कश्मीरी, हरियाणवी, पंजाबी। नदियों और झीलों के नाम हमेशा स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे गंगा, यमुना, झेलम।
ब्रह्मपुत्र। या झील के नाम देखिए, डल, चिल्का झील, तो ये सभी स्त्रीलिंग होते हैं। इसके अलावा इकारांत संज्ञाएं, मतलब जिनके अंत में ई आता है, वो सब स्त्रीलिंग होती हैं, जैसे अग्नि, जाति, भक्ति, शक्ति। आशा है आपको ये स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का अंतर आसानी से समझ में आ गया होगा। देखते रहिए LogicTouch.